आज 26 सितंबर 2030 आज की मुरली के उपर मेडिटेशन अपने आपको बिल्कुल हलका छोड़ देंगे बहुत कालका अभ्यास जैसे शरीर हलका होते जा रहा है मन शान्त होते जा रहा है ध्यान दो आखों के बीचे गागर हो रहा है शान्त हो रिकागर है इस शरीर के अंदर मैं मस्तक मनी हूँ आत्मा हो मेरे आखों के सामने निराकार एवर हसीन मुसाफिर शिव बाबा है जो प्यार का सागर है प्यार के सागर शिव बाबा से प्यार की एक बूंद मुझ आत्मा में समाते जा रही है एक एक प्यार की बूंद से मैं आत्मा भर्पूर हो रही हूँ बाबा मुझे अंदर से शक्त शाली करा है जितना जितना मैं आत्मा हूँ शंती के सागर के प्यार में समाती जा रही हूँ उतना उतना दूसरों को और विश्व को शंती का दान देने के निमित बन रही हूँ बाबा ने मुझे अपने समान दुख हरता और सुक करता बना दिया है एक पल एक भरोसे से मैं हर परिस्थिती में हिम्मत का संकल्प करते हूँ कि मुझे विजई बनना ही है और हिम्मत के वज़े से सर्व शक्तिवां शिव बाबा के मदद के पात्र बन जाते हैं बाबा ने मेरे सिर के ऊपर जिम्मेवारी का ताज पहनाया है और बाबा मुझे दृष्टी दे कर कह रहे है कि बच्चे आप बाब समान पिश्व कल्यान कारी हो एक बाब से पूरा लव रखने के कारण जिस्मानी बातों से बचे हुए हो हमेशा उमंग उच्चा में रहकर औरों का उमंग उच्चा बनाने के निमित्त हो मास्टर दुख हरता सुख करता हो मेरी सर्व शक्तिया दुआय और वर्दान हमेशा तुमारे साथ है तुम बाब का शो करने के निमित्त हो जाओ पूरे विश्व में बाब का धिंडोरा पिठवा कर बाब को प्रत्यक्ष करो बाबा से दृष्टी और वर्दान प्राप्त करके बहुत शक्तिशालिया नबहोरा बाबा को दिल से धन्यवाद दे रहें दन्यवाद बाबा दन्यवाद मेरा बाबा मीठा बाबा प्यारा बाबा और दुलरा बाबा सच्चा बाबा और अच्छा बाबा दयालो बाबा कृपालो बाबा वाह बाबा शुक्रिया बाबा शुक्रिया अच्छा ओ शांति अच्छा बाबा है